Hello everyone, I am doctor Kanishka Kaushik, welcome you all on Toppers Stop. So कई दिन से जो है हम बस अपना सिलेबस कवर किए जा रहे हैं, हम अपने आप को टेस्ट नहीं कर पा रहे हैं कि कितना हमने पढ़ा है, किस तरीके से हमारी प्रिपरेशन चल रही है। तो उसी के लिए जो है मैंने बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं वो इस वीडियो के अंदर डाले हैं। इसमें मैं सॉल्यूशंस जो हैं वो सिर्फ आपको आंसर बताऊँगी, जैसे मैं डिटेल में सॉल्यूशन बताती हूँ हर वीडियो के अंदर, वैसा नहीं होने वाला है क्योंकि यहाँ पे अपने आप को आपको टेस्ट करना है। को जो सा सिलेबस है हम थोड़ा सा कवर कर भी चुके हैं और आगे भी कवर करेंगे, तो ये जस्ट एक एनालिसिस टाइप का आपका टेस्ट होगा। जो स्टूडेंट्स प्लेलिस्ट के लिए कह रहे थे तो प्लेलिस्ट जो है वो दोबारा रीअरेंज कर दी गई है। सब्जेक्ट वाइज आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी स्पेसिफिक सब्जेक्ट की, और उसी के साथ जो है upsc epfo की अगर आप प्लेलिस्ट में जाके देखते हैं तो ये वाली जो वीडियो है इसके ऊपर सिक्सटी टू सेवेंटी वीडियोज़ है, वो आप अपनी रिविजन सीरीज़ में देख सकते हैं। जो स्टूडेंट्स अभी प्रिपेयर करने लगे हैं वो भी देख सकते हैं, और इस वीडियो के नीचे जो वीडियोज़ हैं वो आप अपने स्पेसिफिक टॉपिक को कवर करने के लिए कि आप चाहते हैं उस पर वीडियो बने और क्या पता वो पहले से ही प्रेजेंट हो, तो प्लेलिस्ट को आप देख सकते हैं। और उसी के साथ आप UPSC EPFO revision playlist series को भी देख सकते हैं। नेक्स्ट शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से आज के, जिसमें कि आपसे पूछा गया है कि जो रॉबर्ट हुक थे, साइंस रिलेटेड ये क्वेश्चन है, उन्होंने बायोलॉजिकल सेल को कब डिस्कवर किया था, तो आपको इसका आंसर बताना है। ऑप्शन है आपके सामने A 1667, B is 1786, third is 1976 and last is 1665। तो जो फर्स्ट टाइप कर रहे हैं स्टूडेंट्स ऐसे टेस्ट को अटैम्प्ट, तो मैं उन्हें बता दूं कि आपको एक बार वीडियो पोस्ट करनी है और इस क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है, देन मैं आपको आंसर बताऊंगी। तो एक बार वीडियो को पोस्ट कीजिए और इसे आंसर कीजिए। ओके डन। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो है फोर्थ, 1665 के अंदर रॉबर्ट हुक जो थे उन्होंने बायोलॉजिकल सेल को डिस्कवर किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि कौन सा सेल ऑर्गन ऐसा होता है जो कि न्यूज़पेपर को बनाने के लिए प्रिंट, अ, जो होता है, टेक्सटाइल को बनाने के लिए और वुडन फर्नीचर को बनाने के लिए काम आता है प्लांट का। फर्स्ट है सेल वॉल, सेकंड है cell membrane, third is middle lamella and fourth is plasma membrane. तो वीडियो को पॉज कीजिए और इसे अटेम्प्ट कीजिए। ओके डन। तो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है सेल वॉल, वो सही आंसर है। सेल वॉल ही यूज़ होती है, एक ऑर्गन होता है प्लांट का जो कि न्यूज़ प्रिंट, पेपर, टेक्सटाइल या वुडन फर्नीचर को बनाने में काम आता है। नेक्स्ट आता है जीरो पथेल्मिया, ये एक डिजीज़ होती है और आपसे पूछा गया है कि ये कौन सी डाइट की डेफिशिएंसी की वजह से होती है। तो ये वाला जो क्वेश्चन है ये बहुत, अ, मतलब कि इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि विटामिन से रिलेटेड और डिजीज़ रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं वो हर किसी पेपर में डोमिनेंट फॉर्म में होते हैं, तो इसमें भी पूछा जाएगा। इस वजह से ये वाला क्वेश्चन जो है आप कमेंट सेक्शन में मुझे आंसर करेंगे कि जीरो पैथेल्मिया जो होता है वो किसकी कमी से होता है। One is protein, second is vitamin A, D is vitamin D and fourth is none of the these. Next question पे आते हैं। यहाँ पे एक पर्सन है जे बी नार-, नार्लिकर करके, उनसे उसके बारे में पूछा गया है कि इन्होंने कौन सी ऐसी चीज़ थी जिसको साइंस कंसिडर नहीं किया है। तो यहाँ पे सबसे पहले ऑप्शन में है एस्ट्रोलॉजी, सेकंड है astronomy, third is cosmology, fourth is none of the above. तो एक बार वीडियो को पॉज कीजिए और इसे अटेम्प्ट कीजिए।
ओके डन। तो यहाँ पे सही ऑप्शन है एस्ट्रोलॉजी। एस्ट्रोलॉजी जो होता है ये भविष्य वगैरह पंडित देखते हैं ना, ये वाली चीज़, तो एस्ट्रोलॉजी जो होती है वो साइंस कंसीडर नहीं की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, अगेन ये साइंस प्रोस्पेक्टिव से क्वेश्चन हो जाता है कि which of the following is not a primary macronutrient in plant nutrition. तो देखिए प्लांट न्यूट्रिशन जो होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, मैक्रो कैटेगरी के अंदर, माइक्रो कैटेगरी के अंदर। तो आपसे यहाँ पे पूछा गया कि कौन सा मैक्रो न्यूट्रिएंट नहीं है। First is nitrogen, second is potassium, third is magnesium and fourth is phosphorus. तो वीडियो को पॉज कीजिए और इसे अटेम्प्ट कीजिए। ओके डन। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो है थ्री, मैग्नीशियम जो है वो मैक्रो न्यूट्रिएंट नहीं होता, बल्कि ये क्या होता है, माइक्रो न्यूट्रिएंट होता है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है अगेन साइंस से आता है आपके बायोलॉजी से कि कौन सी ऐसी टेक्निक होती है जो कि इंडिविजुअल्स को डिस्टिंग्विश कर सकती है, डिफ्रेंशिएट कर सकती है उनके डीएनए पैटर्न के बेसिस पे। तो फर्स्ट है यहाँ पे डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, सेकंड है DNA profiling, third is molecular fingerprinting and fourth is all of the this. तो एक बार वीडियो को पॉज कीजिए और इसे अटेम्प्ट कीजिए। Okay done. तो यहाँ पे देखिए DNA fingerprinting, DNA profiling and molecular fingerprinting तीनों ही ऐसी जो है टेक्निक्स होती है जिससे कि हम किसी पर्सन के डीएनए पैटर्न के बेसिस पे उसको डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। तो यहाँ पे सही ऑप्शन क्या होगा, four, that is all of the above. Next question जो है वो हमारा केमिस्ट्री से रिलेटेड आ जाता है कि कौन सा डिवाइस ऐसा होता है कि जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करने के लिए यूज़ होता है। तो वन है यहाँ पे बैरोमीटर, सेकेंड जो है यहाँ पे है microphone, C is, uh, manometer and fourth is thermometer. तो वीडियो को पॉज कीजिए और इसे अटेम्प्ट कीजिए। Okay done. तो यहाँ पे जो बैरोमीटर और ये वाला जो क्वेश्चन है ना ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की कैटेगरी में आता है क्योंकि बैरोमीटर वाला क्वेश्चन जो है वो प्रीवियसली बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे फर्स्ट जो है वो बैरोमीटर इसका सही आंसर है जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करने के लिए काम में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि मान लीजिए कि एक लिक्विड है और उसका सराउंडिंग है, उनके बीच में जो टेम्परेचर डिफरेंस है उसको डबल कर दिया जाता है, तो उस टाइम में जो लॉस ऑफ हीट का रेट होता है उस लिक्विड का वो कैसा हो जाता है, ये आपसे पूछा जाएगा इसमें। तो फर्स्ट है कि वो जो rate of loss of heat होता है वो भी डबल हो जाता है, सेकंड है कि वो सेम रहता है, थर्ड है थ्री टाइम्स हो जाता है और फोर्थ जो है वो फोर टाइम हो जाता है। एक बार वीडियो को पॉज कीजिए और इसे अटेम्प्ट कीजिए। Okay done. तो यहाँ पे ये जो है डबल हो जाता है, जो भी मतलब कि टेम्परेचर डिफरेंस होता है किसी भी सराउंडिंग का हो या फिर उसका डबल हो जाता है। एक चीज़ और जो स्टूडेंट्स हैं हम उन्हें बता दें कि हमारा एक मोटिव है कि फर्स्ट मार्च वीक का उसमें हम ख़त्म करें सिलेबस को, तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो हम एक दिन में डालने की कोशिश करेंगे, बट कुछ टेक्निकल इशू की वजह से जो है वो वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास नहीं आ पाता है सब्सक्राइब करने के बाद भी। तो मेक श्योर कि आप Telegram चैनल को जाके ज़रूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि अगर ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं जाता है तो मैं या फिर जो मेरे पार्टनर होते हैं वो वहाँ पे सेंड कर देते हैं उसकी नोटिफिकेशन उस वीडियो की, तो आप वहाँ से देख सकते हो उसको। तो Telegram चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन जो आता है वो हमारा आता है इंडस्ट्रियल रिलेशन से रिलेटेड। तो यहाँ पे बेसिकली लैंग्वेज आपसे पूछी गई है कि अगर मान लीजिए कि कोई सर्टिफाइड स्टैंडिंग ऑर्डर है, उसकी जो है टेक्स्ट की लैंग्वेज क्या होनी चाहिए, जहाँ पे कि मतलब कि एक जो पर्सन है वो नॉर्मल लैंग्वेज को यूज़ कर रहे हैं, बट जो आ, मतलब वो जो कंपनी है उसके अंदर दूसरे किसी स्टेट के या एरिया के लोग हैं, तो आप वहाँ पे कौन सी लैंग्वेज को यूज़ करेंगे कंपलसरी। फर्स्ट है यहाँ पे Urdu, B is Telugu, C is English and D all of the above. तो एक बार वीडियो को पॉज कीजिए और इसे अटेम्प्ट कीजिए। Okay done. तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो है सी इंग्लिश, जिसमें कि मतलब कि इंग्लिश जो है वो एक तरीके की कंपलसरी लैंग्वेज होती है कभी भी जब कोई सर्टिफाइड स्टैंडिंग ऑर्डर देना होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंदर जो लेबर वेलफेयर का एक कंसेप्ट है, कंसेप्ट है तो वो किसके अंदर मेंशन किया गया है। तो ए यहाँ पे है preamble, second is fundamental rights, C is fundamental duties and fourth is directive principle of state policy. तो ए ऑप्शन है आपके सामने कि फर्स्ट और टू जो है सिर्फ उनके अंदर लेबर वेलफेयर को मेंशन किया गया है, बी है one two three, C is one two four and D is one two three four. तो एक बार वीडियो को पोस्ट कीजिए और इसे अच्छे से पढ़िएगा और फिर अटेम्प्ट कीजिएगा। Okay done. तो ये जो क्वेश्चन है ये थोड़ा डिफिकल्ट लेवल ऑफ कैटेगरी के अंदर आ जाएगा epfo में। ये जिसका जो सही ऑप्शन होता है वो वन टू फोर है। फंडामेंटल ड्यूटीज़ के अंदर वेलफेयर ऑफ लेबर वेलफेयर की बात नहीं की गई है। प्रियम्बल, फंडामेंटल राइट्स और जो directive principle of state policy है, इन तीनों के अंदर ही लेबर वेलफेयर का जिक्र किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पे कि जो स्टेट है अगर उसे कोई प्रोविजन बनाना है just and human condition of work के लिए या फिर मैटरनिटी रिलीफ के लिए, तो वो उस टाइम पीरियड में जो है सॉरी उसका जो प्रोविजन है वो कौन से डीपीएसपी के आर्टिकल के अंदर बनाएगा। तो फर्स्ट है यहाँ पे आर्टिकल थर्टी नाइन ए, सेकंड है आर्टिकल फोर्टी टू और फिर है article forty three A and D है आर्टिकल फोर्टी फोर। तो एक बार वीडियो को पॉज कीजिए और इसे अटेम्प्ट कीजिए। Okay done. तो यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है आर्टिकल 42 जो है वो just and human condition of work and maternity relief को प्रोवाइड करता है डीपीएसपी के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पे कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसने एक कमीशन को एस्टेब्लिश किया था लेबर्स के लिए 1929 के अंदर, जिसमें कि बहुत सारे लेबर लेजिस्लेशन इंडिया के अंदर प्री इंडिपेंडेंट एरिया में एरा में हो तो उन लेजिस्लेशन के बना गया था। तो आपको इस कमीशन का नाम बताना है। यहाँ पे ए है रॉयल, बी है वाइटले, सी है इंपीरियल एंड डी है बोथ ए एंड बी। तो एक बार इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए। Okay done. तो यहाँ पे जो ऑप्शन है D both A and B, royal commission और व्हाइटले कमीशन जो था ये दोनों जो है लेबर्स के लिए बनाए गए थे 1929 के अंदर, जो कि एक सीरीज ऑफ लेबर लेजिस्लेशन इन्होंने शुरुआत की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका लेबर लॉस से रिलेटेड कि लेबर लॉस जो होते हैं वो किससे डील करते हैं for the respect of workers. तो ए है health, B is safety, C is welfare and D is all of the above.
ओके डन। तो यहाँ पे जो है डी ऑप्शन करेक्ट है, ऑल ऑफ द जितने भी लेबर लॉज होते हैं वो हेल्थ, सेफ्टी और वेलफेयर इन तीनों कैटेगरीज के लिए लेबर्स के लिए वर्क करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो अगेन आपका लेबर इंडस्ट्री से रिलेटेड आ जाता है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है उनका काम क्या है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट है यहाँ पे कि the objective of the International Labour Organization is the universal human condition of labour. Second, इसका जो हेडक्वार्टर है वो I L O का जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर है। And third option is India is the founding member of the International Labour Organization. तो ये तीनों स्टेटमेंट आपने देख ली। अब आप ऑप्शन देखिए इसके क्या हैं। A is 1 only, B is 1 and 2 only, C 1 2 3 only and D जो है यहाँ पे नन ऑफ द अबव होगा। तो एक बार आप, अ, जो है दोबारा स्टेटमेंट को देख लीजिए। ओके डन, एक बार ऑप्शंस देख लीजिए। तो ठीक है, यहाँ पे जो सी ऑप्शन है 1 2 3 वो सही है, तीनों ही स्टेटमेंट जो है इसमें सही दे रखी हैं I L O के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपका आता है कि जो I L O का कन्वेंशन है जो इंडिया के थ्रू रेटिफाई होता है तो उसके अंदर जो है क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड कर ली गई हैं। तो यहाँ पे आता है सबसे पहले 1 minimum age convention, second is right to organise and collective bargaining, third आता है freedom of association and protection of right to organise convention, fourth is force labour convention and fifth is equal remuneration. तो ये पांचों चीज़ें हैं, इनमें से कौन-कौन सी कन्वेंशन जो है I L O के थ्रू, I L O की जो है इंडिया के थ्रू रेटिफाई कर दी गई है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट है यहाँ पे 1 and 2, B is 1 2 3, C is 1 4 5, D is all of the above. एक बार दोबारा देख लीजिए इन कन्वेंशंस को। ओके, एक बार ऑप्शंस को दोबारा देख लीजिए। ओके डन। तो यहाँ पे जो सी ऑप्शन है 1 4 5 जो है वो इंडिया के थ्रू कर चुके हैं, मतलब 1 4 एंड 5 ये तीनों जो कन्वेंशन है, minimum age convention, force labour convention and equal remuneration convention जो है I L O की रेटिफाई है इंडिया के थ्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि जो लेबर लॉ है वो किसके साथ डील करती है। First is working condition, second is labour welfare, C is social security and D is the all above the above. तो एक बार इसे अटेम्प्ट कीजिए, सिंपल है क्वेश्चन है ना, हो गया। तो यहाँ पे डी जो है all of the above, labour laws जो होते हैं वो working condition, labour welfare and social security तीनों के साथ ही डील करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपका इंडस्ट्री से रिलेटेड आ जाता है, जिसमें पूछा गया है कि विच ऑफ द फॉलोइंग, मतलब कि कौन सा ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो कि इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 के प्रोविजन के अंदर नहीं सेटअप किया गया है किसी भी इंडस्ट्री या ऑर्गेनाइजेशन के इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स को सोल्व करने के लिए। तो ए है यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, बी है आता है आपका इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल, सी आता है वर्क्स कमेटी एंड डी आता है लेबर कोर्ट। तो एक बार इसे अटेम्प्ट कीजिए। ओके डन। तो जो यहाँ पे सही ऑप्शन है वो है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स को जो है नहीं सेटअप किया जाता डिस्ट्रिक्ट, अ, डिस्प्यूट एक्ट 1947 के अंदर। हालांकि इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल, वर्क्स कमेटी और जो लेबर कोर्ट है इन तीनों को सेटअप किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जा-, अ, क्वेश्चन आ जाता है हमारा कि जो फैक्ट्रीज एक्ट के शेड्यूल्स है उसमें अगर बेरिलियम पॉइजनिंग, एंथ्रेक्स या आर्सेनिक पॉइजनिंग या इससे रिलेटेड जो सिक्वल होते हैं वो नोटिफाई डिजीज होती हैं, तो ये जो है ये कौन से शेड्यूल के अंदर फैक्ट्री एक्ट ऑफ 1948 के अंदर मेंशन किए गए हैं। ए है फिफ्थ शेड्यूल, बी है फोर्थ शेड्यूल, सी है थर्ड शेड्यूल एंड डी है फर्स्ट शेड्यूल। तो एक बार इसे अटेम्प्ट कीजिए।
ओके डन। तो यहाँ पे जो ये है सही ऑप्शन है थर्ड शेड्यूल। थर्ड शेड्यूल के अंदर जो है इन सारी चीज़ों का मेंशन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि जो मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट है वो कौन से ईयर में इंडिया के अंदर जो है वो आया था। ए यहाँ पे है 1961, बी है 1962, सी 1972 एंड डी इज 1977, सॉरी ये 1977 है। तो ईजी क्वेश्चन है ये, जल्दी से इसे अटैम्प्ट कीजिए। Okay done. तो यहाँ पे 1961 जो है वो सही ऑप्शन है। नेक्स्ट देखते हैं labour laws and industrial relations जो होते हैं इनमें से ये चा, इन चारों ऑप्शंस में से ये किस किस को इंक्लूड करते हैं ये आपको बताना है। A is collective bargaining and unfair labour practices, B is annual leave, C is health and safety of workman at place and D is all of the above. तो एक बार इसे अटेम्प्ट कीजिए। Okay done. तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन जो है सही है। ये सारे ही जो पॉइंट्स हैं ये labour laws and industrial relations के अंदर इंक्लूड किए जाते हैं। तो अब तक की वीडियो अगर आपको पसंद आई है आगे वीडियो को ले जाने से पहले तो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि देखिए अगर सब्सक्राइबर नहीं बढ़ते, चैनल की ग्रोथ नहीं होगी, ज़्यादा से ज़्यादा रिसोर्सेज हम नहीं ला पाएंगे, तो आप ही रिस्पॉन्सिबल होंगे अगर आपका इसमें नुकसान हो रहा है। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए ऑल नोटिफिकेशंस पे, और लाइक कीजिए वीडियो को और शेयर कीजिए ताकि चैनल की ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ हो, हम आपके लिए और रिसोर्सेज ला सकें। नेक्स्ट आता है कि which of the following describe the theory of trusteeship. तो ट्रस्टीशिप की जो थ्योरी है उसके बारे में आपको बताना है यहाँ पे। तो फर्स्ट है there is always conflict between worker and owners, B is ownership of industry fully lies with the owner, C है all properties are gifts of nature and they belong to not to one individual but to society, and D is employees are the real owners of all the industries. तो एक बार इसे वीडियो को पॉज कीजिए, अच्छे से पढ़िए और फिर इसे अटेम्प्ट कीजिए। Okay done. तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन इज करेक्ट कि जितनी भी प्रॉपर्टीज़ होती है वो नेचर का गिफ्ट है। गांधी जी की भी यही माइंड, अ, जो थी मेंटालिटी थी और उन्होंने यही कहा था कि एक इंडिविजुअल से वो बिलोंग नहीं करती बट सोसाइटी से बिलोंग करते हो। ये ट्रस्टीशिप की नई, अ, मतलब कि पूरी डेफिनेशन है और ये गांधीयन अप्रोच जो है ना इंडस्ट्रियल रिलेशंस का उसके अंडर आती है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं आज का और फिर देखते हैं कि आप खुद जज कीजिएगा कि आपका क्या स्कोर रहा है, और जिनका अच्छा स्कोर आया हुआ है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा, मेरे को बहुत खुशी होगी उससे। तो फर्स्ट जो, अ, क्वेश्चन है कि the system approach to industrial relation was developed by A is Max Weber, B is John T Dunlop, C is William Beveridge and D is Elton Mayo. तो एक बार आप इसको बताइए और अटेम्प्ट कीजिए। Okay done. तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो है जॉन टी डनलप जो थे उन्होंने सिस्टम अप्रोच जो इंडस्ट्रियल रिलेशन का था वो डेवलप किया था। तो गाइस ये जो कमिटीज़ के हेड होते हैं किसने कौन सा सिस्टम डेवलप किया था इनके नाम आप अच्छे से याद रखेंगे। चेयरमैन ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस के नाम, पर्सन एसोसिएटेड कोई, अ, रिलेटेड आ रहा है न्यूज़ के अंदर, उन सब के नाम आप याद रखिए। चार पांच क्वेश्चन आपके नाम वाले ही हो जाएंगे क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे तो आपको वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, किसका कितना स्कोर रहा है वो ज़रूर बताइए, अपने आप को एनालाइज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you so much.